कर तरह अगर हो जाए तो उसमें क्या प्रात्मिप अफचार की जानी चाहिए सबसे पहले हम लोग जान ले कि फ्रैक्स настоящ होता क्या है अगर कभी गिरने से एकसिडेंट होने से खर पोई हड्डी तूट तो इसमें क्या प्रमुक्ह रिग्षन moet अगर। हटि तोटने के बाद जोड़ी में अगर थ्यां में वहां movement कम हो जाता है ऐसी अगर इस्तिती हो तो हमें समझना चाहिए कि वह हिस्सा हमारा तूट गया है अगर ऐसे इस्तिती हो तो एजे प्राथमी कुप्छार हमको क्या करना चाहिए सबसे ज़रूरी यह है कि जो पार्ट हमारा बॉड़ी का तूट गया हो वह स्थिर रहे उसमें फर्दर कोई movement या गती नहों हो अगर ऐसा होता है तो आपको ज्यादा पेन होगा ज्यादा सुजन वहां पे बढ़ जाएगी तो उसके लिए क्या करना है आपको उस एरिया पे पैड़ी स्प्लिंट मतलब कोई लगड़ी का टुकड़ा कोई कूंट या कोई चाता आपको उस हिस्से पे रखना है इस तरह रखना है ताकि वह उस पार्ट को स्टेबल कर पाए उसके लिए आपको उसके स्प्लिंट लगाने के बाद उपर और नीचे बैंडे से आपको स्क्योर कर लेना है अगर हाथ में होता है तो हाथ में ऐसे करना है अगर पैर में होता है तो पैर में भी आप अगर गुटने के नीचे फ्रैक्चर है तो गुटना और आपको एडी का मुमेंट को रोक लेना है ऐसे इस तरह से स्प्लिंट आपको लगाना है इन केस अगर ज आप बांग सकते हैं ताकि आपका पैर इस्थिर रहे उसमें ज्यादा मुवमेंड नो हो इस तरह से मरीज को दर्द कम होता है उसमें सुजन कम होती है और उसके बाद आप उसको डॉक्टर के पास ले जा सकते हैं दो चीजें याद रखने हैं कि फ्रैक्चर हो तो करना क्या है एक शॉट फर्म है राइस और आईसी चोट हो तो उसमें आपको यह फॉर्मूला फोलो करना है और मतलब रेष्ट अगर चोट लगती है तो उस हिस्से को आपको रेष्ट देना है आई मतलब आइस पैक्स आपको आइस पैक से उस हिस्से की सिकाई करनी है आपको 15 मिंट सिकाई करनी है हर एक दो घंटे में और सी मतलब कंप्रेशन बैंडेज आपको इस हिस्से को कोई क्रैब बैंडेज या कोई गरम पट्टी से आपको इस हिस्से को बादना है वैसा करन उस हिस्से में सुजन भी कम होगी और दर्द भी कम हो जाएगा E, E मतलब Elevation, आपको उस पार्ट को बोड़ी के हिस्से से थोड़ा उचा करके रखना है हर्ट के लिवद से उचा करके रखना है अगर हाथ में चोट लगती है तो हाथ को ऐसे मोड़ के आपको दूसरे हाथ से या स्लिंग लगा कि उसको सपोर्ट करना है अगर पैर में चोट लगी है तो पैर के निचे तक या लगा कि उस हिसे को इलवेट करना है ऐसा करने से सुजन में भी कमी आती है और दर्द भी कम होता है क्या चीज़े नहीं करनी है उसके लिए एक फर्मूला है हार्म ह-A-R-M ह मतलब हीट कभी भी ऐसी चोठो उसमें आपको गरम चीज़े सिकाई नहीं करनी है जैसे यह से अलकोहल बहुत लोग उस पर एलकोहल के सिकाई करते हैं हल्दी चुना लगाते हैं वो चीज़ आपको नहीं करना है R मतलब रनिंग या एक्सरसाइज मतलब उस हिस्से से आपको फिर फर्दर काम नहीं लेना है मतलब आपको उस हिस्से को रेश्ट में रखना है फ्रैक्चर हो गया है तो उस अब्यक्ति को तुरद कुछ खाने पी निक लेना दे पहले डॉक्टर के पास जाए और दूसरे चीज़ है कि अगर हाथ में फ्रैक्चर है तो उंगलियों का इस्तिति आप देख लिए पल्स अगर आपको पल्स चेक करने आ तो तो देख लिए उस इसमें पल्स है कि नहीं उंगलियों में मूव्मेंट और सेंसेशन उंग्लियां गरम है कि नहीं अगर फ्रैक्चर के बाद हाथ के उंगलियों और पैर के उंगलियों में ठंडापन या सुनापन अगर आ रहा है तो आपको अरजेंटली बिना टाइम गवाए डॉक्टर के पास जाना चाहिए धन्यवाद